नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel INFO ACADEMY पर। और आज की इस वीडियो में आप एक एप्लीकेशन का फार्म देखेंगे। इस फार्म को Offline Application Form को आप किस प्रकार से भरेंगे वह सारी जानकारी प्राप्त करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। इससे पिछली वीडियो में हमने आपको बताया था कि headquarter ARTRAC command जो है Shimla के अंदर है, उसने चार वैकेंसीज़ के लिए LDC और MTS के लिए एक advertisement जारी कर दी गई थी। और ये advertisement जो है वो 2 अक्टूबर से लेकर 8 अक्टूबर का जो ऑफिशियल Employment News है उसमें पब्लिश हो चुकी है। इस भर्ती की जो अंतिम तारीख है वो 23 अक्टूबर 2021 है और इससे पहले पहले आप अपने जो Offline एप्लीकेशन है वो आप भर भर पाएंगे। ये एप्लीकेशन परफॉर्मा आपको वीडियो स्क्रीन पर आपको दिखाई पड़ रहा होगा। इसको किस प्रकार से आप भरेंगे वह सारी जानकारी आप इस वीडियो के माध्यम से प्राप्त करेंगे। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक व शेयर जरूर करें ताकि आपको जॉब के नए नए नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलते रहें। सबसे पहले देख लेते हैं अपेंडिक्स ए पर ये advertisement का जो परफॉर्मा है वो आपको इस प्रकार से दिखाई पड़ेगा। और to the brigadier administration headquarter ARTRAC, pin code है nine zero eight five four eight care of fifty six A P O। इस पते पर भी आप अपना एप्लीकेशन फार्म भेज सकते हैं। और advertisement में दिए गए जो पता है पॉइंट नंबर तीन पर उसमें दिया गया है administrative officer, establishment officer, establishment branch, headquarter ARTRAC Shimla के पते पर भी आप भेज सकते हैं। और आगे देखते हैं सब्जेक्ट में application for for the recruitment of multitasking staff MTS और लोअर डिविजनल क्लर्क LDC की ये वैकेंसी है। पॉइंट नंबर एक पर आप लिखेंगे LDC या MTS। यदि आप दोनों पदों के लिए एलिजिबल है और दोनों पदों के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आपने दोनों पदों के लिए अलग अलग एप्लीकेशन भरनी, एप्लीकेशन जो फार्म है वो अलग अलग भरना होगा और अलग अलग एप्लीकेशन फार्म के साथ आपको दस्तावेज लगाकर आपने एप्लीकेशन फार्म को तैयार करना होगा। एक बॉक्स दिया गया है राइट साइड में, इस राइट साइड में आप एक फ़ोटो पेस्ट करेंगे और इस फोटो को भी आप सेल्फ अटेस्टेड कर देंगे। पॉइंट नंबर दो पर आपने नेम ऑफ the candidate में ब्लॉक लेटर्स में लिखना है। ब्लॉक लेटर्स होते हैं कैपिटल लेटर्स में, जैसे मैंने यहाँ एग्जांपल के तौर पर रामलाल लिखा है। आप भी अपने एप्लीकेशन फार्म को इस प्रकार से भर पाएंगे। पॉइंट नंबर तीन पर फादर नेम आप लिखेंगे श्री श्यामलाल। आप कैंडिडेट हैं, आप अपने पिताजी का नाम कैपिटल लेटर्स में अपना नाम लिखेंगे। पॉइंट नंबर चार पर आपने डेट ऑफ बर्थ बतानी है। डेट ऑफ बर्थ में D D M M Y Y लिखा है तो डी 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 के ऊपर दो कॉलम है। जैसे मैंने एग्जांपल के तौर पर एक कॉलम में एक लेटर्स को लिखा है सतारह जून उन्नीस सौ निन्यानवे। आप भी अपनी जो डेट ऑफ बर्थ है उसको इसी प्रकार से कॉलम वाइज आप लिख सकते हैं। पॉइंट नंबर पाँच पर आपने बताना है कि age as on last date prescribe for receipt of application. इस भर्ती की जो अंतिम तारीख है तेईस अक्टूबर 2021 को आप कितने वर्ष, कितने महीने और कितने दिन के हैं, पॉइंट नंबर पाँच पर आपने ये सब जानकारी आपने देना है। जैसे मैंने एग्जांपल के तौर पर उन्नीस वर्ष पाँच महीने और तीन दिन का लिखा है एग्जाम्पल के तौर पर, आपने अपनी एज की गणना करके यहाँ एज काउंट कर लेनी है और पॉइंट नंबर पाँच पर आपने लिख देनी है। पॉइंट नंबर छः और सात में आपने Address फॉर कॉरस्पॉन्डेंस और परमानेंट Address में आपने हाउस नंबर, जैसे मैंने एग्जांपल के तौर पर लिखा है, आप इस प्रकार से आप अपना Address को पूर्ण कर सकते हैं। इसमें विलेज का नाम, पोस्ट ऑफिस, तहसील, डिस्ट्रिक्ट, स्टेट और पिन कोड आपने ज़रूर लिख देना है और मोबाइल नंबर भी आप आगे करके आप लिख सकते हैं। पॉइंट नंबर आठ के ऊपर आपने एजुकेशन क्वालिफिकेशन का विवरण देना है, जैसे मैंने टेंथ ट्वेल्थ का एग्जामिनेशन का लिखा है। एक दो सीरियल के ऊपर नेम ऑफ द स्कूल में आपने किस स्कूल से यह पास किया है, उस स्कूल का नाम, नेम ऑफ द बोर्ड में जैसे मैंने सी बी एस ई, आपने जिस भी बोर्ड से किया वो आप यहाँ लिख सकते हैं। टोटल मार्क्स ऑब्टेन्ड, कितने मार्क्स आपके दसवीं कक्षा या बारहवीं कक्षा में आपने कितने कितने अंक प्राप्त किए हैं वो आपने यहाँ लिखना है। परसेंटेज ऑफ मार्क्स में आपने टू डेसिमल तक आपने लिखना है, पॉइंट के बाद आपने टू डिजिट तक आपने परसेंटेज लिखनी है, जैसे seventy point seventy five point six zero आप परसेंटेज का निशान भी आप यहाँ डाल सकते हैं। आगे पॉइंट नंबर नौ के ऊपर आपने अपनी कैटेगरी फॉर विच अप्लाइड, आप किस कैटेगरी की पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं। LDC में दो पोस्ट हैं, दो पोस्ट हैं, एक जनरल के लिए एक ओबीसी के लिए। आप जिस भी पोस्ट के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं उस पोस्ट के नीचे, उस कैटेगरी के नीचे आप टिक कर दें। यदि आप MTS के लिए फार्म भर रहे हैं तो दोनों के दो पद जो हैं वो जनरल श्रेणी के लिए आरक्षित हैं, तो आपने यूआर के नीचे टिक कर सकते हैं क्योंकि ओबीसी के लिए कोई पोस्ट नहीं है। यदि एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट कोई इस भर्ती को अप्लाई कर रहा है तो वो एक्स सर्विसमैन के नीचे टिक कर सकता है। पॉइंट नंबर पाँच पर आपने एक्स सर्विसमैन का विवरण देना है। यदि आप एक्स सर्विसमैन हैं तो यस लिखेंगे, यदि नहीं है तो नो लिखेंगे। यदि आप एक्स सर्विसमैन हैं और यस लिखते हैं तो आपने date of enrolment in army, navy, air force की इनरोलमेंट डेट लिखनी है, डेट ऑफ रिटायरमेंट लिखनी है, टोटल सर्विस आपकी कितने वर्ष, कितने महीने और कितने दिन की है, और इससे संबंधित आपने डिस्चार्ज सर्टिफिकेट भी कॉपी भी जरूर लगानी है। पॉइंट नंबर ग्यारह पर आपने बताना है कि आपका नाम किसी भी एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज में रजिस्टर्ड है या नहीं है। यदि आपका येस और नो में आंसर देंगे, यदि आप येस में आंसर देते हैं तो आपने अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और किस एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज में आपका नाम दर्ज है वो भी आप मेंशन करेंगे। पॉइंट नंबर बारह में आपने यदि आप पहले से गवर्नमेंट सेवा में हैं और इस भर्ती के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं तो येस और नो में आंसर देंगे। यदि आप येस लिखते हैं तो आपने बताना है कि नेम ऑफ द एम्प्लॉयर, आप किस एम्प्लॉयर के पास काम करते हैं, आपके एम्प्लॉयर का किस डिपार्टमेंट में आप काम करते हैं, उस डिपार्टमेंट का एम्प्लॉयर के नीचे आपने नाम लिख देना है, ऑफिस की डिटेल देनी है, नेम ऑफ द पोस्ट, किस पोस्ट पर आप काम कर रहे हैं, डेट ऑफ अपॉइंटमेंट में आपने लिखना है कि आपकी डेट ऑफ अपॉइंटमेंट कौन सी है। पॉइंट नंबर तेरह पर आपने मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी इस प्रकार से लिखनी है, जैसे मैंने एग्जांपल के तौर पर दस नंबर का मोबाइल नंबर लिखा है और at the rate Gmail dot com, at the rate Yahoo dot com, जो भी आपकी जीमेल है जिस भी सर्वर पर है वो आप यहाँ लिखेंगे। डिक्लेरेशन को पढ़ते हुए आप नीचे डेट और प्लेस लिखेंगे और सिग्नेचर ऑफ कैंडिडेट के ऊपर आपने सिग्नेचर ज़रूर कर देने हैं। यदि आप सिग्नेचर नहीं करेंगे अपने एप्लीकेशन फार्म के ऊपर तो आपका एप्लीकेशन फार्म भी रद्द हो सकता है। इसके बाद फॉर ऑफिस यूज़ ओनली के कुल चार कॉलम हैं, इन चार कॉलम में आपने कुछ नहीं भरना है। ये हेडक्वार्टर ARTC जो कमांड है वो Shimla के द्वारा ही ये कॉलम भरे जाएंगे। आज की वीडियो में बस इतनी इन्फॉर्मेशन। यदि आप इस एप्लीकेशन फॉर्म को डाउनलोड करना चाहते हैं तो इंडियन आर्मी की जो ऑफिशियल Website है वहां से भी डाउनलोड कर सकते हैं। उस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से भी आप इस परफॉर्मे को डाउनलोड करके और इस भर्ती के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। आज की वीडियो में बस इतनी इन्फॉर्मेशन। मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक आप चैनल पर बने रहें और चैनल को सब्सक्राइब करते रहें। वीडियो को लाइक व शेयर जरूर करें। धन्यवाद।